Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. Allahabad high court से ग्रुप सी और डी की जो न्यू वैकेंसी है वो आनी है और बच्चे काफ़ी टाइम से जो इसका इंतज़ार है वो भी कर रहे हैं। लेकिन इसी संबंध में बच्चों के बहुत सारे जो क्वेश्चन हैं वो आ रहे हैं और एक जो मेजर क्वेश्चन है वो ये है कि ये जो वैकेंसी आएगी तो इसकी भी परीक्षा जो है आर ओ ए आर ओ की तरह इस बार ऑनलाइन होगी या फिर ऑनलाइन जो ऑफलाइन है वो होगी, यानी कि ओ एम आर सीट पर होगी या फिर कंप्यूटर में होगी। तो सबसे पहले अगर बात करें आपके ग्रुप सी और डी के नोटिफिकेशन की कि ये कब तक आएगा, क्योंकि काफ़ी लंबा समय हो गया है आपको इसका इंतज़ार करते हुए। तो आप सभी जानते हैं कि ये भर्ती आनी थी और ऐसा नहीं है कि इसमें आ, किसी अन्य कारण से डिले हो रहा हो। सिर्फ जो डिले हो रहा है वो आर ओ ए आर ओ की वजह से हो रहा है, जो इसमें केस हुआ था, ठीक है। और ये जो आर ओ ए आर ओ का ऑर्डर है वो बहुत जल्द आपको देखने को मिल जाएगा। हो सकता है कि जो अपडेट मिली है उसके अकॉर्डिंग इसी हफ्ते आपका जो ऑर्डर है वो आ जाए, ठीक है। तो जो अपडेट मिली थी वो आपको जानकारी दे दी गई है कि इसी हफ्ते के समथिंग आपको जो ऑर्डर है वो देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर बात करें इस वैकेंसी की तो जैसे ही ऑर्डर आ जाएगा और उसमें जो भी होगा, ज्वाइनिंग, रीटाइपिंग, जो भी होना होगा, है ना, तो वो ऑर्डर पे डिपेंड करता है, जो ऑर्डर रहेगा वो ठीक है। लेकिन उसके बाद ही आपको जो ग्रुप सी और डी की जो न्यू वैकेंसी है वो देखने को मिलेगी। और जब ऑर्डर आएगा फिर उसके प्रोसेस में कह सकते हैं कि पंद्रह से बीस दिन या एक महीना लग सकता है और उसके तुरंत बाद आपको जो इसका नोटिफिकेशन है वो देखने को मिल जाएगा। तो अगस्त लास्ट या सितंबर जो है वो हो सकता है इसके नोटिफिकेशन के लिए, ठीक है। तो आप लोग अगर इतनी, इतने दिनों से इंतज़ार कर रहे थे इस नोटिफिकेशन का, तो अब थोड़ा इंतज़ार और करिए, ज़्यादा इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे भी आप लोग अपनी तैयारी पे ज़्यादा फोकस बनाए होंगे, है ना, इसके इंतज़ार करने से ज़्यादा, क्योंकि तैयारी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, प्रिपरेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी चीज़ का इंतज़ार करने से, क्योंकि वो आ गई और फिर आपकी तैयारी नहीं हुई तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे। तो आपको तैयारी अपनी एकदम तैयार रखनी है हंड्रेड परसेंट कि कभी भी नोटिफिकेशन आ जाए आप एकदम तैयार रहें, क्योंकि योद्धा वही होता है जो पहले से तैयार होता हो। ऐसा नहीं है कि जब युद्ध के मैदान में पहुंच गए और फिर सोच रहे हैं कि कैसे लड़ना है, ठीक है। तो आप लोग निश्चित तौर पर एकदम तैयारी में लगे होंगे अच्छे से और अगस्त लास्ट तक आपको इसका जो नोटिफिकेशन है वो भी हो सकता है देखने को मिल जाए, अगर आर ओ आर ओ के ऑर्डर में सारी चीज़ें सही रही, ठीक। अब बात करते हैं परीक्षा ऑनलाइन होगी या फिर ऑफलाइन। तो देखिए आपको पता होगा कि इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो वैकेंसी आती है पहले ऑफलाइन होता था उसका एग्ज़ाम। इस बार जो टेंडर है वो एन टी ए को दिया गया है और इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो भी परीक्षा होगी तो उस सभी का जो टेंडर है वो एन टी ए के लिए था। ऐसा नहीं था कि केवल आर ओ आर ओ की परीक्षा के लिए था। तो जो टेंडर दिया, दिया गया है उसके अकॉर्डिंग जो भी परीक्षा होगी इलाहाबाद हाई कोर्ट की तो वो ऑनलाइन ही होगी, एन टी ए करवाएगा। और एन टी ए ऑफलाइन परीक्षा तो करवाएगा नहीं, ऑनलाइन ही, और सहूलियत के लिए किया गया था। हालांकि क्या हो गया आर ओ आर ओ वाले एग्ज़ाम में, हसल आपने देख ही लिया है हसल उसका, तो बच्चे घबराए हुए हैं कि ऑनलाइन हो गया तो फिर ऐसे ही सब सिस्टम चौपट हो जाएगा। तो देखिए अभी तक जो अपडेट है तो एनटीए के पास ही ये जो टेंडर है वो है, और जो वैकेंसी है वो ऑनलाइन एग्ज़ाम इसका जो है वो होगा। तो अभी तक की जानकारी यही है कि कोई टेंडर जो है वो एनटीए के पास है। अब जो इलाहाबाद हाई कोर्ट है वो नोटिफिकेशन जब जारी करे उसमें बदलाव कर दे, एनटीए से ना परीक्षा करवाए, वो अलग बात है, है ना। लेकिन क्योंकि जो गड़बड़ियाँ देखने को मिली और ये सारी चीज़ें, लेकिन अभी तक की जो अपडेट है वो यही है कि आपकी परीक्षा ऑनलाइन होगी, ठीक है, और जो टेंडर है क्योंकि वो एनटीए के पास है। तो आगे अगर कोई अपडेट आती है या फिर आपको नोटिफिकेशन में तो सारी चीज़ें पता ही चल जाएंगी कि एनटीए जारी करता है या फिर किसी और एजेंसी से करवाई जाती है। तो अभी तक की अपडेट के अनुसार आपकी परीक्षा ऑनलाइन ही होगी, लेकिन ऑनलाइन हो या ऑफलाइन, आप जैसे पढ़ रहे थे आपको वैसे ही पढ़ना होगा, ठीक है। बाकी जो सिस्टम चल रहा है उसी के बीच में आपको सिलेक्शन भी लेना होगा। तो जो अपडेट मिली थी वो आपको दे दी गई है। तो चलिए thank you, मिलते हैं न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।